निकाल करके प्रचारित करता है। आज मैं हर बूथ कार्यकर्ता को एक जिम्मेदारी देता हूं, आप ये तय कर लें, और मैं सभी बूथ के कार्यकर्ताओं से आग्रह करूंगा कि हर बूथ का कार्यकर्ता कम से कम 10 परिवारों के साथ चुनाव तक घनिष्ठ संबंध बनाएगा। अगर एक एक कार्यकर्ता 10-10 परिवार को लेकर बैठ जाए बूथ में, आप कल्पना कर सकते हैं उस बूथ की ताकत कितनी बढ़ जाएगी। उन्हें सरकारी योजनाओं से जोड़ेंगे, उन तक सरकार द्वारा किए गए कामकाज की सही और नियमित जानकारी पहुंचाएंगे। कार्यकर्ता संकल्प लें कि मेरे बूथ में सबसे ज्यादा लोग नमो ऐप को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करेंगे इतना ही नहीं, रोज नमो ऐप पर आधा घंटा देंगे, नमो ऐप में क्या-क्या है वो देखेंगे और उसमें से जो बातें हैं वो आगे, आगे पहुंचाएंगे। नमो ऐप के माध्यम से वो वॉलंटियरिंग करेंगे, जनसंपर्क करेंगे, पॉजिटिव चीजों को रोज शेयर करेंगे, डोनेशन देंगे, सुझाव देंगे। आज जब हम इतना कम का, काम, इतना अधिक मात्रा में काम कर पा रहे हैं, तो इसकी सबसे बड़ी वजह है सवा सौ करोड़ देशवासियों का आशीर्वाद, जिनके समर्थन से 30 साल बाद देश में पूर्ण बहुमत की सरकार आई है। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने राजनीतिक स्वार्थ के चलते मजबूत सरकार से भागते हैं, मजबूत सरकार का नाम सुनते ही डरते हैं। और इतना ही नहीं, वो तो तत्वज्ञान भी परोसते हैं कि सरकार कभी मजबूत होनी ही नहीं चाहिए। उनको क्या चाहिए? मजबूर सरकार चाहिए, क्योंकि वो उनकी अपनी दुनिया चलती रहे। ऐसे में बूथ कार्यकर्ताओं का एक कर्तव्य हो जाता है कि वो लोगों को समझाएं कि जब मजबूत सरकार होती है तो उससे क्या फर्क पड़ता है और उससे देश को क्या फायदा होता है। चलिए, मुझे अच्छा लगा रजनी जी के सवाल पर त्रिपुरा से माध्यम से पूरे देश के कार्यकर्ताओं से बात करने का मौका मिला। आइए हम हापुड़ चलते हैं। यहाँ हापुड़ में लोग हमारा इंतजार कर रहे हैं। हापुड़ नमस्ते। उत्तर प्रदेश के सभी कार्यकर्ताओं को नमस्कार।
मान्यवर, मैं आपके चरणों में प्रणाम करता हूं और
हाँ बताइए।
मान्यवर, आपने जो उत्तर प्रदेश में विकास कार्य करिए हैं, मैं आपका उत्तर प्रदेश की तरफ से आभार व्यक्त करता हूं और आपसे विश्वास कर चाहता हूं कि आपका हाथ हमारे हाथ सर पर ऐसी ही रहे। आपसे मुझे एक प्रश्न चाहिए। 2014 में जो हमने वादे किए थे, 2019 में हमने पूरे किए, लेकिन इस आधार पर आप हमें यहाँ से किस दिशा में ले जाएंगे, ये जानना चाहता हूं। हम इस आधार पर और क्या कर रहे हैं, ये मेरे से आपसे प्रश्न है।
धन्यवाद महेश जी, बैठिए। देखिए, मैं बात करने से पहले महेश जी आपको ही अपने परिवार की पुरानी चीजों की ओर ले जाता हूं, आपको पुराने किस्से याद करा था। बैठिए आप महेश जी, बैठिए महेश जी बैठिए। अब आप सोचिए, आपको तुरंत ध्यान में आएगा मैं क्या कह रहा हूं। जब पहली बार आपके घर में ब्लैक एंड व्हाइट टीवी खरीदी गई होगी, तब आपको अपने घर में टीवी देखने की कितनी बेचैनी रही होगी। लेकिन जब समय बीतता गया तो फिर आपको कलर टीवी की आवश्यकता महसूस हुई होगी। ठीक इसी प्रकार का अंतर 2014 और 2019 के कालखंड का है। 2014 से 2019 ये एक प्रकार से आवश्यकताओं को पूरा करने का समय था, लेकिन 2019 से आगे आवश्यकताओं से बात बनने वाली नहीं है। ये समय होगा आकांक्षाओं को पूरा करने का। और मैं इस बात को मानता हूं कि 2014 से 2019 अगर आवश्यकताओं की पूर्ति का काल था, तो 2019 से 2024 आकांक्षाओं की पूर्ति का काल है। 2014 से 2019 बुनियादी जरूरतों को हर घर पहुंचाने का समय था, जबकि 2019 से 2024 आगे तेज उन्नति के लिए उड़ान भरने का अवसर है। 2014 से 2019 का समय फ्रेजाइल फाइव से बाहर निकलने की मशक्कत थी, जबकि 2019 से 24 आगे विश्व की टॉप फाइव अर्थव्यवस्थाओं में शामिल होने का अवसर है।
2014 से 2019 की ये यात्रा निराशा से आशा, आवश्यकता से आकांक्षा, संकल्प से सिद्धि की ओर ले जाने वाली है। 2014 से पहले भारत में एक ऐसी सरकार थी जो भ्रष्टाचार में डूबी हुई थी। देश में पॉलिसी पैरालिसिस था। देश को भ्रष्टाचार मुक्त, मजबूत और निर्भीकता से निर्णय लेने वाली सरकार की आवश्यकता थी और हमने ऐसी सरकार दी है। 2014 से पहले देश का आम आदमी आसमान छूती महंगाई से परेशान था। हमने इससे निजात दिलाने का वादा किया और महंगाई को 2-3% के आसपास ला करके रख दिया। साथियों, हमें इस बात की खुशी है कि 2014 से पहले देश जिन चीजों की आवश्यकताएं महसूस कर रहा था, हमने सवा सौ करोड़ देशवासियों की मदद से उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी, पूरी मेहनत की है। इसलिए आज जब जन आकांक्षाओं को देखता हूं तो हमारे काम करने का उत्साह कई गुना बढ़ जाता है। और इसलिए मैं स्पष्ट कहता हूं कि 2014 का चुनाव देश की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जनमत था और 2019 का चुनाव भारत के भारत के जन जन की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए जनमत होने वाला है। बीते 5 वर्षों में देश में किस तरह का बदलाव आया है वो हम सबके सामने है। आज हर भारतीय बदलाव महसूस कर रहा है। अब इन 5 सालों में ही जब इतना कुछ हुआ है तो सोचिए अगली बार जब हम देश की सेवा करने का फिर मौका मिलेगा, और मुझे विश्वास है मिलने वाला है, तो हम इस मजबूत इमारत को और कितना आलीशान और कितना भव्य बनाएंगे। साथियों, ये सब तब संभव है जब आज जो विकास की दिशा और रफ्तार है उसको न केवल मेंटेन रखा जाए बल्कि उसको और गति बढ़ाई जाए। आप सबको याद होगा कि अटल जी के नेतृत्व में एनडीए सरकार ने कई बड़े कार्य किए थे, लेकिन 2004 में वाजपेयी जी की सरकार गई तो सबका सब ठप हो गया। उनकी सारी मेहनत पानी में चली गई, ऊपर से देश को पीछे खींचा गया। फिर से एक बार भ्रष्टाचार जारी रह सके इसलिए आधार को अटकाया गया। कमीशनखोरी के लिए देश की सुरक्षा को दांव पर और डिफेंस मॉडर्नाइजेशन को अटका दिया गया। राफेल डील को लटकाया गया। इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण की जो गति भारत ने पकड़ी थी वो फिर से अटक गई। आर्थिक सुधार और मजबूत अर्थव्यवस्था बनाने की जो गति थी वो भी अटक गई। दूर जाने की जरूरत नहीं है। अरे अभी हाल ही में जिन तीन राज्यों में भाजपा की सरकार नहीं बन पाई वहां का हाल देख लीजिए। पहले से चल रही जन कल्याणकारी योजनाओं पर कैंची चलाई जा रही है। आयुष्मान भारत जैसी योजना को रोक दिया है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जिसके तहत छोटे किसानों को छह हजार रुपये सालाना दिए जा रहे हैं, उसमें भी अड़ंगा लगाया जा रहा है। कई congress शासित राज्यों ने तो अभी तक लाभार्थी किसानों की सूची ही नहीं भेजी है। आज हमारी सरकार सिंचाई से जुड़ी निन्यानवे नाइन्टी नाइन परियोजनाओं पर तेजी से काम कर रही है ताकि अन्नदाताओं को पानी की कमी ना हो। कई योजना पूरे होने की कगार पर है, लेकिन अगर 2019 में कोई चूक रह गई तो ये सब चीजें फिर से एक बार गड्ढे में चली जाएगी, क्योंकि उन्होंने यही हाल करके रखा था। हमारे आने से पहले भारत विश्व की ग्यारहवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था था। बीते पांच वर्षों में सरकार की नीतियों से हम ग्यारह से कूद करके छठे नंबर पर पहुंच गए, छठी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन गया है। हम भारत को जल्द से जल्द तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनाना चाहते हैं, लेकिन जरा सी चूक से विकास की ये तेज धारा रुक सकती है। और अटल जी का हमें अनुभव है, हमने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में भारत को एक सौ बयालीसवें से सतहत्तरवें स्थान पर पहुंचा दिया है। जरा सी चूक से फिर से ईज ऑफ करप्शन का बोलबाला हो जाएगा। आज डीबीटी के माध्यम से, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से सरकारी पैसों की लूट बंद हुई है। देशवासियों के हजारों लाखों करोड़ रुपए भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ने से बचे हैं। जरा सी चूक हुई तो बिचौलियों की लूट फिर से शुरू हो जाएगी। जरा सी चूक भ्रष्टाचार के महायुग को वापस ला सकती है। कोयला घोटाला, टू जी घोटाला, कॉमनवेल्थ घोटाला, किसी को देश अभी भूला नहीं है। आइए इस नए विश्वास के साथ नए क्षेत्र की ओर चलते हैं। आइए हम जमशेदपुर चलते हैं। कौन बात करना चाहेगा?
आदरणीय मोदी जी को मेरा नमस्कार। मैं विजय लक्ष्मी, झारखंड जमशेदपुर टेलको महिला मोर्चा की महामंत्री हूँ। और मोदी जी, आपका हमेशा ये कहना रहता है, कहते हैं आप कि congress जब भी आती है लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाती है और जातिवाद को बढ़ावा देती है। congress के ये दो लक्षण हैं, जबकि भाजपा संगठन और कार्यकर्ताओं के बल पर कार्य करती है। तो मेरा ये प्रश्न है कि 2019 में लोकतंत्र कैसे जीतेगा?
अरे आप तो स्वयं लक्ष्मी है और लक्ष्मी तो कमल पर विराजती है। जय लक्ष्मी जी बैठिए। देखिए, आपका ये सवाल 2019 के चुनाव का मूल मंत्र है। ये चुनाव दो राजनीतिक संस्कृतियों के बीच का है। एक संस्कृति भाजपा की है, जहां हर काम लोकतांत्रिक तरीके से होता है। दूसरी संस्कृति congress समेत कई दलों की है, जहां हर काम वंशवाद के आधार पर तय होता है। भारतीय जनता पार्टी में कार्यकर्ताओं की भूमिका कितनी विशिष्ट है, इसका अनुभव आप जैसे सभी कार्यकर्ता लगातार करते आ रहे हैं। भाजपा कार्यकर्ता की संस्कृति एकदम अलग होती है। विनम्रता, सादगी, सरलता और सहजता, इसी ने हमको आज यहां तक पहुंचाया है। यहां किसी भी फैसले का आधार कार्यकर्ताओं का फीडबैक होता है, कार्यकर्ताओं की इच्छा होती है और <coughs> लोकतांत्रिक तरीके से बात ऊपर आती है। भाजपा कार्यकर्ता जनता जनार्दन के दुख में सुख में हर स्थिति में सहभागी होता है। हमारी पार्टी को असली बल अपने कार्यकर्ताओं से मिलता है। यहां कार्यकर्ता ही सब कुछ तय करता है, इसलिए मेरा जैसा एक सामान्य कार्यकर्ता प्रधानमंत्री बनकर देश की सेवा करने का अवसर पा सकता है।
हमारी पार्टी में कोई भी निर्णय इस बात से नहीं होता है कि एक व्यक्ति या एक परिवार क्या चाहता है, बल्कि हमारे यहाँ निर्णय इस बात से होते हैं कि कार्यकर्ता क्या चाहते हैं। लोकतंत्र हमारी पार्टी के डीएनए में है। यह एक कैडर बेस्ड पार्टी है, इसलिए पार्टी और सरकार दोनों के लिए कार्यकर्ताओं का फीडबैक बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसके आधार पर सरकारी योजनाओं को जमीन पर साकार करना भी आसान होता है, जिसे मौजूदा कार्यकाल में हम लगातार देखते आए हैं। लोग भी यह जानते हैं कि bjp कार्यकर्ताओं को वे जो प्रतिक्रिया देते हैं, उन्हें वे शीर्ष नेतृत्व तक ले जाकर उसका समाधान निकालने की कोशिश करते हैं। अगर आपके पास पैसा है या आप किसी खास जाति के हैं या फिर किसी बड़ी परिवार से संबंधित है, तो इस बल पर भाजपा में आपके लिए दरवाजे नहीं खुलेंगे, बल्कि इस पार्टी के दरवाजे आपकी मेहनत, आपके परिश्रम और आपकी लगन के बल पर खुलते हैं। भाजपा ने देश को दो प्रधानमंत्री दिए हैं जो किसी बड़े परिवार में पैदा नहीं हुए। उनके पास कोई बहुत ज्यादा संपत्ति नहीं थी, फिर भी उन्होंने अपनी मेहनत, अपनी लगन के बल पर इतने बड़े पद पर पार्टी ने ही बिठाया, पार्टी ने सेवा करने का मौका दिया और पार्टी खड़ी रही तो जनता के आशीर्वाद भी मिल गए। आज अगर भाजपा दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक संगठन बन सका है तो इसकी सबसे बड़ी वजह पार्टी के भीतर का लोकतंत्र है और अपने कार्यकर्ताओं के इसी सामर्थ्य पर ही 2019 के, उन्नीस के लोकतंत्र का महापर्व भी भारतीय जनता पार्टी के नाम होने वाला है। मेरा आपसे आग्रह है, भाजपा की संस्कृति, भाजपा की कार्यपद्धति, भाजपा के संगठन का स्वरूप, कार्यकर्ता की भूमिका, यह सब बातें भी लोगों तक पहुंचाएं। लोगों को भाजपा को करीब से देखने का और काम करने का अवसर दें। और जब जनता भाजपा और बाकी पार्टियों में अंतर समझेगी तो उनके लिए यह निर्णय आसान हो जाएगा कि देश की सेवा का दायित्व किसे दें। चलिए आइए, अब जमशेदपुर से निकल करके हम साउथ की ओर चलते हैं, तमिलनाडु चलते हैं, कोयम्बटूर चलते हैं। आइए।
कोयम्बतूर वणक्कम।
Dear Prime Minister, Vanakkam. Dear Prime Minister ji, Vanakkam.
वणक्कम वणक्कम। हाँ अरुण, आपकी आवाज नहीं सुनाई दे रही है।
Mahashakti Ke Mahashakti Kendra in charge.
बैठना है सभी लोग को।
My name is Ar- Arul Murugan, Mahashakti Kendra in charge, Coimbatore, Singai Mandal. Dear ji, I would like to ask one question ji. Uh, how much confident are you uh, about performance in South India? As usual, media is underestimating BJP.
Arul Murugan ji बैठिए। मेरे लिए तो शिकायत ये होती है कि मोदी हमेशा कॉन्फिडेंस से भरे हुए होते हैं, तो शायद कॉन्फिडेंस से मेरे स्वभाव का हिस्सा है। देखिए, मीडिया के हमारे मित्रों की एक फिक्स साइकिल है। चुनाव से पहले मीडिया के हमारे मित्र कहते हैं कि भाजपा के लिए यह चुनौती है, लेकिन हमें भी मीडिया को कोसने से ज्यादा इसे चुनौती के रूप में स्वीकार करना है। मीडिया का एक वर्ग और विपक्ष में हमारे मित्र भाजपा के भाजपा के बारे में बहुत कुछ फैलाते रहते हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा दक्षिण में कभी भी सरकार नहीं बना सकती, लेकिन 2008 में हम कर्नाटक में सत्ता में आए और 2018 में भी हम सबसे बड़े पार्टी के रूप में राज्य में उभर करके आए हैं। आज हमने पिछले पांच सालों में 130 करोड़ भारतीयों के लिए समान मेहनत की है, चाहे उत्तर हो या दक्षिण हो, पूरब हो या पश्चिम हो, हमारी सरकार ने सबके लिए काम किया है और आज देश भर में ये दिख भी रहा है। और मेरा मानना है कि दक्षिण भारत में भी लोगों की विकास के प्रति चाहत उतनी ही है जितनी देश के दूसरे भाग में है। और जहां विकास के लिए आकांक्षा होगी, जाहिर सी बात है वहां भाजपा ही एकमात्र विकल्प होता है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि 1984 में जब हमारी केवल दो सांसद जीत करके आए थे, तब उनमें से एक सांसद दक्षिण में आंध्र प्रदेश के थे। और आगामी चुनावों में अपने अच्छे प्रदर्शन को लेकर हम आश्वस्त हैं।
कर्नाटक के लोग अब राज्य में चल रही अवसरवादी सरकार से तंग आ चुके हैं। congress और जेडीएस के पास शासन का जनादेश नहीं था। अब वे राज्य के कल्याण के लिए काम नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनके बीच में पोर्टफोलियो को लेकर लड़ाई चलती रहती है। वहां की सरकार किसानों को परेशान कर रही है। कर्नाटक के लोग, विशेषकर वहां के किसान 2008 से लेकर के 2013 तक के हमारे कार्यकाल के दौरान सरकार द्वारा किए गए कार्यों को आज भी याद करते हैं। तमिलनाडु में हमारा एक मजबूत संगठन बन चुका है। अब तो हमारा वहां बहुत ही सशक्त गठबंधन भी बन चुका है। लिहाजा तमिलनाडु में एनडीए को व्यापक सफलता मिलना इस बार तय है और इतिहास में सबसे बड़ी सफलता तमिलनाडु में 2019 के चुनाव में मिलने वाली है, ये मेरा पक्का विश्वास है। केरल के लोग विशेष रूप से वहां के शिक्षित युवा एलडीएफ और यूडीएफ से तंग आ चुके हैं। वे भाजपा को एकमात्र विकल्प के रूप में देख रहे हैं जो केरल की संस्कृति की रक्षा कर सकती है। वहां समाज के कई प्रबुद्ध लोग भाजपा से जुड़े हैं। हमें तेलंगाना में भी अपने अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद है। आंध्र प्रदेश के मेरे भाइयों बहनों में congress और टीडीपी को लेकर बहुत गुस्सा है। वहां जितने भी लोग हैं, एक ने राज्य को विभाजित किया और दूसरे ने इसको तबाह किया। वहां तीनों जो खिलाड़ी हैं, एक प्रकार से विकास विकास के बारे में न सोचकर अपने अपने वंशों के विकास के बारे में सोच रहे हैं। आप कल्पना कर सकते हैं कि आज वहां के नेता, एक जमाने में एनटीआर, उनके साथ जीने के लिए रास्ते खोज रहे हैं। जिस congress ने तेलुगु गौरव का अपमान किया, उनके पैर पकड़ने पड़ रहे हैं, तो कितनी मजबूरियां होगी। और इसलिए आप विश्वास कीजिए कि साउथ में भी लोगों को ईमानदारी चाहिए, ईमानदार लोग चाहिए, ईमानदार दल चाहिए, ईमानदार सरकार चाहिए। और यही मुद्दे हैं जो आंध्र के अंदर पूरी ताकत से उभर करके आने वाले हैं। आंध्र की जनता ईमानदारी को पसंद करेगी, ये मेरा पक्का विश्वास है। अपने काम पर ध्यान दें और हम पूरे देश की तरह साउथ में भी अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आइए अब हम झारग्राम चलते हैं। वाह, पश्चिम बंगाल का उत्साह तो बड़ा जोरों में दिखता है भाई।
हाँ, पश्चिम बंगाल की ताकत तो देश देख रहा है और मैं पश्चिम बंगाल के कार्यकर्ताओं का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। और आप जिस प्रकार के संकटों को झेल करके काम कर रहे हैं, लोकतंत्र की रक्षा के लिए जिस प्रकार से आप मुसीबतें झेल रहे हैं, देश के कोने कोने में जब इसका पता चलेगा तो पश्चिम बंगाल के कार्यकर्ताओं के सामने हमारा सर झुकेगा, क्योंकि मैं जानता हूं आप कितनी मेहनत करते हैं, मैं जानता हूं कितनी तकलीफें झेलते हैं, मैं जानता हूं। और इसलिए पश्चिम बंगाल के हमारे कार्यकर्ता तो अनेक अनेक अभिनंदन के अधिकार हैं। आइए बताइए, झारग्राम क्या कह रहा है?
नमस्ते प्रधानमंत्री जी, मैं गौरव राज कुंडू, झारग्राम जिला से गोपीवल्लभपुर बूथ का एक साधारण बूथ कार्यकर्ता हूँ।
नमस्ते।
सबसे पहले भारतीय सेना द्वारा जो पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक किया गया, उसके लिए भारतीय सेना और आपको बहुत बधाई देता हूँ। मेरा सवाल ये है कि क्या 2019 में देश भर में महागठबंधन का कोई असर होता दिख रहा है?
देखिए, एक तो ये महामिलावट है, ये महागठबंधन बोलना ही बंद कर दीजिए। देखिए, महामिलावट के प्रभाव के बारे में पूछने से पहले आइए समझते हैं कि इस महामिलावट को आगे क्यों किया जा रहा है। बैठिए गौरव, बैठिए आप। हकीकत तो यह है कि खुद का अस्तित्व बचाने के लिए congress छोटे-छोटे दलों के कंधे पर सवार होने के लिए रास्ते खोज रही है। छोटे-छोटे दलों की बिखरी हुई ताकत के भरोसे वो फिर से अपना जिंदगी ढूंढ रही है। ये मिलावट congress की सरकार बनाने के लिए नहीं है, आप समझ लीजिए। ये पूरी कोशिश, ये पूरा मिलावट जो चल रहा है वो सिर्फ congress को जीवित रखने के लिए है, congress को अस्तित्व को बचाने के लिए है। congress जो एक समय पंचायत से लेकर के पार्लियामेंट, उसी का झंडा फहरता था। पार्लियामेंट में 400 सीटें हुआ करती थी। आज उन्हें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही है, सांस लेने की ताकत नहीं उनकी। इसलिए वे अन्य दल के नेताओं को साथ लाने के लिए जितना झुकना पड़े, जो करना पड़े कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि 98-99 में पंचमढ़ी में congress का एक बहुत बड़ा सम्मेलन, बड़ा चर-, बहुत चर्चित सम्मेलन है, उनका कॉन्क्लेव हुआ था। उसमें उन्होंने एक प्रस्ताव पारित किया था उस प्रस्ताव में उनका घमंड साफ झलक रहा था। उन्होंने कहा था कि हमें किसी सहयोगी की जरूरत नहीं है, हम अकेले ही ठीक है। एकला चालो रे से लेकर हम साथ साथ हैं, यह congress की मजबूरी की कहानी है। लेकिन देश की जनता समझदार है। यह महामिलावट तेल और पानी का मेल है। तेल और पानी के मेल से क्या होता है? इसके बाद न तो तेल किसी के काम आता है और न ही पानी किसी के काम आता है। ये महामिलावट का भी ऐसा ही है। साथ ही इस महामिलावट का हिस्सा कौन है, कौन लोग हैं उसमें? वो जो कभी एक दूसरे से आंख से आंख नहीं मिलाते थे, आज वे कंधे से कंधा मिला करके साझा मंच करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। याद करें, जरा याद करिए, सपा के लोगों ने मायावती जी के साथ कैसा व्यवहार किया था। याद करें कि वामपंथियों ने ममता दीदी के साथ कैसा व्यवहार किया था और ममता दीदी ने वामपंथियों के साथ कैसा व्यवहार किया था। याद करें कि यूडीएफ और एलडीएफ में कितनी लड़ाइयां चल रही है। याद करें कैसे congress ने देवगौड़ा जी को अपमानित किया था। याद करें शरद राव पवार ने congress क्यों छोड़ी थी। और आज भी जब भी मौका मिलेगा यह दल फिर वही दोहराने वाले हैं, बस मौके का इंतजार है। आज इन दलों को लगता है कि वे एक साथ आएंगे और लोग यह सब भूल जाएंगे। देश की जनता को मूर्ख मत मानिए। यह महामिलावट, आप जानते हैं कि मिलावटी चीज सेहत के लिए कितनी खराब होती है और यह महामिलावट तो देश को आईसीयू में डाल सकती है। इस महामिलावट का टीवी स्क्रीन पर बड़ा प्रभाव देखा जा सकता है, लेकिन लोगों के दिलों में इसका कोई प्रभाव नहीं है, क्योंकि लोग जानते हैं कि ये महामिलावट अवसरवादी, वंशवादी और भ्रष्ट लोगों का एक मिलन समारंभ है। बचने के रास्ते सब खोज रहे हैं। लोग जानते हैं कि ऐसी मिलावट से न तो देश मजबूत रहता है और न ही देश में स्थिरता रहती है, जिसकी किसी भी देश की प्रगति में सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है। आइए मंगलदोई चलते हैं। कौन बात करना चाहेंगे?
आहोम नमस्ते, कौन बात करेंगे?
माननीय प्रधानमंत्री narendra modi जी को सारा आसाम वासियों के तरफ से, से नमस्कार।
नमस्कार।
आज मेरा भारत गर्व है, आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मेरा भारत का सम्मान ऊंचा किया है पाकिस्तान के ऊपर दबाव तैयार करके। धन्यवाद मोदी जी। मैं बीकी शाह आसाम के दरंग डिस्ट्रिक्ट से हूँ, एक मंडल प्रेसिडेंट। मोदी जी आपसे सवाल है, आपको, आप सबको पता है 2014 का जो इलेक्शन था, सोशल मीडिया का एक अच्छा सोशल मीडिया का एक अच्छा उपभोग था। तब आप सबको पता है हम क्षेत्र में सबसे आगे चल रहे थे, जबकि हमको कहा जाता था फास्ट फॉरवर्डिंग हम था। मोदी जी आने वाला इलेक्शन 2019 में आप इलेक्शन में सोशल मीडिया का भाग में कैसे देख रहे हैं? धन्यवाद।
देखिए, सोशल मीडिया एक डेमोक्रेटिक मीडिया है। इसमें हर व्यक्ति को, आप बैठिए, बैठिए, शाह बैठिए, हाँ, इसमें हर व्यक्ति को अपनी बात कहने का अवसर मिलता है और उसका भी इतना ही महत्व है जितना किसी बड़े आदमी का। सोशल मीडिया ने पिछले कुछ सालों में भारत में ही नहीं पूरी दुनिया में बहुत बड़ा बदलाव लाने का काम किया है। देश में जागरूकता आई है, अकाउंटेबिलिटी आई है, संवेदनशीलता आई है। आपने देखा कि सोशल मीडिया के माध्यम से हमारी सरकार ने लोगों को कैसे मदद की है, चाहे वे ट्रेन हो, फिर चाहे वो वीजा का मामला हो। और मेरा मानना है कि 2019 में भी सोशल मीडिया और हमारे सोशल मीडिया के Volunteers का अहम योगदान रहने वाला है। आप इसका इनकार नहीं कर सकते। और मैं हमारे सोशल मीडिया के लाखों Volunteers से कहना चाहूंगा कि देश भर में हमारी सरकार की योजनाओं के करोड़ों लाभार्थी हैं और क्या हम ऐसे करोड़ों लाभार्थियों की स्टोरी को दो-दो तीन-तीन मिनट की वीडियो बना करके सोशल मीडिया पर उसको ला सकते हैं क्या?
जब टेक्नोलॉजी के उपयोग की बात आती है तो bjp हमेशा से इसमें आगे रही है और सोशल मीडिया कोई अपवाद नहीं है। और मैंने इसकी ताकत मैं बताता हूँ। अपने एक संगठन के बहुत ही अच्छे वरिष्ठ कार्यकर्ता हैं, उन्होंने अपने मोबाइल फोन पे एक छोटा क्लिपिंग मुझे एक दिन दिखाया और वो क्लिपिंग देखकर मैं हैरान हो गया। 90 साल की कोई बूढ़ी माँ, अरे 90 साल की उम्र, वो सरकार की, भारत सरकार की योजनाओं के सारे नाम एक के बाद एक खुद बोल रही थी। यानी हो सकता है मैं दो चीजें भूल जाऊंगा, लेकिन वो मां बराबर बोल रही थी। जब मैंने इसको मोबाइल फोन पे देखा तो मैं हैरान था, क्या ताकत है इसकी। हम सालों से सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं 2009 में सोशल मीडिया से जो था, जुड़ा था, तब यह मुख्य धारा में भी नहीं था। हमें सोशल मीडिया का उपयोग कनेक्ट, कम्युनिकेट और करेक्ट करने के लिए करना चाहिए। यह भारत भर के लोगों के साथ जुड़ने, विभिन्न मुद्दों पर उनके विचार जानने, उनकी प्रतिक्रिया प्राप्त करने का एक शानदार मंच है। और अगर कोई झूठ फैला रहा है या गालियां दे रहा है तो उसे भी सबके सामने लेने का यह एक मंच भी है। जब सोशल मीडिया की बात आती है तो bjp कार्यकर्ताओं से मेरी अपील है कि वे तीन चीजों पर जरूर ध्यान दें। पहला, पॉजिटिविटी, सकारात्मकता। दूसरा, ईमानदारी और तीसरा, सटीकता। जितना हो सके सकारात्मक बातें शेयर करें, सकारात्मक खबरें शेयर करें। विपक्ष आपको नकारात्मकता की दिशा में बहकाने की कोशिश करेगा, लेकिन आप उनके इस बहकावे में न आए। हमेशा सकारात्मक बातें ही करें। आखिरकार हमारे पास सकारात्मक बातें करने के लिए बहुत कुछ है, अनगिनत बातें हैं। आप यह सुनिश्चित करें कि आप जो भी खबर शेयर कर रहे हैं वो फेक न्यूज न हो। आजकल विपक्ष ने तो फेक न्यूज के इस्तेमाल के उसमें उन्होंने महारत हासिल कर ली है और स्वाभाविक सी बात है, जिसका अपना खुद का कोई एजेंडा न हो वो फेक न्यूज को ही अपना एजेंडा बनाएगा। सोशल मीडिया पर हमेशा सावधानी बरतें, नकारात्मकता को फॉरवर्ड नहीं बल्कि डिलीट करें और अपने मोबाइल से भी नहीं, अपने माइंड से भी डिलीट करें।
आजकल दुश्मन देश भी फेक न्यूज फैलाते हैं, चाहे वो यूएन में हो या फिर कहीं और बैठे हो, कोई और मैदान मिल जाए। इसलिए चारों तरफ ये खेल चलते रहते हैं। हमें चौकन्ना रहना है। जब सकारात्मक रूप से सोशल मीडिया का उपयोग करने की बात आती है तो हम उस दिशा में हमेशा अग्रणी हैं, अग्रणी रहेंगे और ये हमारी जिम्मेवारी है। आइए मंगलदोई के बाद हम चलते हैं महात्मा गांधी की जन्मभूमि पोरबंदर। नमस्ते, बताइए कौन पूछेगा?
नमस्ते। हेलो, नमस्ते प्रधानमंत्री जी।
नमस्ते।
मैं मैं पोरबंदर मंडल से मंडल अध्यक्ष महेंद्र से बात कर रहा हूँ। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि पहले नोटबंदी हुई तब मध्यम वर्ग को डराया गया, फिर जीएसटी आया तो ये कहकर मध्यम वर्ग को भड़काया गया कि इससे मध्यम वर्ग को बहुत बड़ी मार पड़ी है। पिछले कुछ समय से हम देख रहे हैं कि न केवल मध्यम वर्ग को उत्साह बढ़ रहा है, बल्कि इसमें नियो मिडिल क्लास के लोग भी बहुत उत्साह से जुड़ रहे हैं। इससे आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, बैठिए महेंद्र जी, बैठिए। देखिए, मिडिल क्लास को उकसाने और भड़काने की इनकी पुरानी आदत रही है, लेकिन आपने देखा होगा कि नोटबंदी के कुछ ही महीने बाद उत्तर प्रदेश में चुनाव हुए, जहां मिडिल क्लास समेत पूरी जनता का हमें भरपूर आशीर्वाद मिला। इसी प्रकार जीएसटी लागू होने के कुछ महीने बाद गुजरात में चुनाव हुए, वहां भी हमारी सरकार बनी। व्यापारियों के गढ़ सूरत में हमें अभूतपूर्व सफलता हासिल हुई। निश्चित रूप से ये सफलताएं हमें मध्यम वर्ग और व्यापारियों के आशीर्वाद से मिली हैं। मध्यम वर्ग देश की अर्थव्यवस्था में बड़ी भूमिका निभाता है। सही मायने में यह वर्ग देश की रीढ़ है। मध्यम वर्ग देश के लिए बहुत कुछ करता है, बदले में उसे बहुत कुछ नहीं चाहिए, लेकिन इसके बाद भी वो दशकों तक उपेक्षित रहा। परंतु हमने इस स्थिति को बदलने का निश्चय किया है। हमने वैसे कदम उठाए हैं जिससे मध्यम वर्ग को बल मिले, राहत मिले, नए पंख मिले। क्या किसी ने सोचा था कि 5 लाख रुपए तक की आय को टैक्स फ्री कर दिया जाएगा? वर्षों से यह मांग चली आ रही थी, लेकिन इसको पूरा करने का सौभाग्य हमारी सरकार को मिला। हम सब जानते हैं कि मध्यम वर्ग का एक बड़ा सपना होता है कि उसका अपना घर हो।
पहले घर खरीदता पहले घर खरीदना सपना ही रह जाता था, लेकिन सरकार के प्रयासों से न केवल होम लोन की ब्याज दरों में काफी कमी आई है, बल्कि अंडर कंस्ट्रक्शन घरों पर लगने वाले टैक्स को 12% से घटाकर 5% कर दिया गया। यही नहीं, अफोर्डेबल हाउसिंग में जीएसटी को 8% से घटाकर के सिर्फ 1% कर दिया जाएगा। इसी तरह विद्यार्थियों के लिए एजुकेशन लोन हो या फिर स्कॉलरशिप, हर प्रकार की बुनियादी सुविधाओं को बढ़ाने का प्रयास किया है। हमारी सरकार से पहले मध्यम वर्ग को अगर किसी ने सबसे ज्यादा रुलाया है तो वो महंगाई दर रही है। लेकिन देखिए, जो महंगाई दर कभी डबल डिजिट में पहुंच गई थी, वो आज न सिर्फ काफी कम है बल्कि नियंत्रण में है। हर घर का हर महीने का खर्च कम हुआ है। इसी प्रकार दवा की कीमतों को कम करने का हमने गंभीर प्रयास किया है। जन औषधि केंद्रों पर दवाइयों को 50% से 90% तक कम कीमत पर उपलब्ध कराई जा रही है। वहीं 1000 से अधिक दवाइयों को मूल्य नियंत्रण व्यवस्था के तहत लाया गया है। इसके अलावा स्टेंट की कीमतें और घुटने इम्प्लांट्स पर होने वाले खर्च में भी 50% से 80% कमी आई है। इससे सीनियर सिटीजन्स को विशेष रूप से फायदा हो रहा है। उन्हें राहत देने के लिए हमने कई और भी इंतजाम किए हैं। सीनियर सिटीजन के प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के तहत ब्याज को हमने 8% निश्चित कर दिया है। जीएसटी से भी मध्यम वर्ग के लोगों की जिंदगी आसान हो रही है। 40 लाख के बिजनेस ट्रेडर को अब जीएसटी रजिस्ट्रेशन से मुक्ति मिल गई है और 1.5 करोड़ तक के टर्नओवर वाले व्यापारियों को सिर्फ कंपोजिशन स्कीम में जुड़ना है। जाहिर है, अपने कार्यकर्ताओं से मिलने वाले फीडबैक के आधार पर हमने मध्यम वर्ग से जुड़ी हर प्रकार की परेशानी को दूर करने का भरसक प्रयास किया है। आइए चलिए, पहले हम पुणे चलते हैं, वहां भी बहुत लोग हमारा इंतजार कर रहे हैं। नमस्ते पुणे। हाँ बोलिए।
नमस्ते नमस्ते सर, पूना से रानी भोसले, बूथ समिति प्रमुख और कॉरपोरेटर भी हूँ।
नमस्ते।
सर, हम सबने आपको कुंभ के सफाई कर्मचारियों के पैरों को धोते हुए देखा और पूरा परिवार भावुक हो गया। सर, हमें ये दिक्कत है कि अपनी सरकार इतना अच्छा काम कर रही है तो ये सब हम कैसे याद रखें, हम भूल जाते हैं और कार्यकर्ता भी लोगों को ये कैसे समझाए। जैसे पंतप्रधान किसान योजना है, आर्थिक निकष पे जो आरक्षण लागू हुआ है, पाँच लाख टैक्स पर जो फ्री आपने किया है और सबसे ऐतिहासिक अब जो निर्णय लिया है कि पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक, सर ये अगर दूसरी <laughs> दूसरी सरकार होती तो दो दशकों तक ये नहीं कर पाती थी, तो ये सब आप सर इतने जल्दी कैसे कर पाते हैं, बस यही पूछना है।
सबसे पहले तो आपने कुंभ मेले को याद किया और कुंभ मेला इस बार, आप बैठिए रानी जी बैठिए। इस बार पूरी दुनिया में कुंभ मेले की एक चर्चा हो रही है स्वच्छता के संबंध में। तो मैं कुंभ में स्नान करने गया था तो मेरा मन कर गया कि जिन सफाई कामदारों ने कुंभ में 22 करोड़ लोग आए और स्वच्छता रखने के लिए कितनी मेहनत की होगी और पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन किया उन्होंने, और उसी भावना के तहत मेरा मन कर गया कि मैं भी उनके पैर धोकर के उनका सम्मान करूं। अगर आपके परिवार ने टीवी पर देखा तो आप भावुक हो गए, मेरे लिए भी ये बहुत ही भावुक पल था। लेकिन जब लोग, कुछ लोग कहते हैं कि ये राजनीति है, टिकना है, फलाना है, तो वो, वो मुझे जानते नहीं है। मैं आज पहली बार आपको बताता हूं, जब मैं मुख्यमंत्री बना गुजरात में, तो मुख्यमंत्री निवास स्थान में मुझे रहने के लिए जाना था। अब हमारे देश में एक परंपरा है कि जाते हैं तो पूजा करते हैं, कलश रखते हैं। तो मुझे भी हमारे सरकार के लोगों ने कहा कि मोदी जी मुख्यमंत्री निवास में जाने से पहले कोई पूजा, कोई कलश वगैरह कुछ व्यवस्था कैसे करना है, आपके परिवारजनों को बुला लें, क्या करें। तो मैंने उनको सीधा सीधा कहा, देखो भाई एक काम करो, सरकार में चौथे वर्ग में काम करने वाला कोई प्यून हो और दलित हो और उसकी बेटी हो, उस बेटी को बुलाओ और उसी के हाथ से आप प्रधानमंत्री के और मुख्यमंत्री के निवास स्थान का कलश रखिए और वही मेरे लिए उद्घाटन हो जाएगा।
और मैंने किया, ये कोई मैंने पब्लिसिटी के लिए नहीं किया था। तो ये ये संस्कार, ये भावना, ये कोई सिर्फ मैंने इस बार पैर धोए इसलिए है नहीं, मेरे मेरे संस्कार में पड़ी हुई है। और हम भाजपा के कार्यकर्ताओं के लिए समाज के हर वर्ग के पूजा करना ही हम लोगों का दायित्व है। लेकिन आपने मुझे उस भावात्मक क्षण की ओर ले गई, इसके लिए मैं आ, मेरे मन को भी छू गया। आपके परिवार ने इस बात को नोटिस किया, मैं उनका आभार व्यक्त करता हूं। देखिए, आपने जो सवाल पूछा है, एक प्रकार से मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि आपके सवाल से मैं खुश हूं कि दुखी हूं, मैं सोच ही नहीं पा रहा हूं। क्योंकि खुश इसलिए कि हमारी सरकार ने इतना काम किया कि आपके लिए उन्हें याद रखना <laughs> आसान नहीं रहा। दुखी इसलिए कि अगर आप ही योजनाओं को याद नहीं रखेंगे तो फिर हर घर अभियान कौन पहुंचाएगा। वैसे ये सवाल आपने महत्वपूर्ण पूछा है रानी जी। जब हमने इतना काम किया है तो उसे जनता तक सही तरीके से पहुंचाना भी हमारा दायित्व है। इसके लिए एक अच्छा उपाय ये हो सकता है कि हम अपनी उपलब्धियों और योजनाओं को अलग-अलग तरह से क्लब करें और उन्हें इंटरेस्टिंग तरीके से बताएं। सबसे पहले आप सभी योजनाओं का चार्ट बना लें, फिर उसे कई प्रकार से बांट सकते हैं। जैसे एक तरीका यह हो सकता है कि योजनाओं की एक से लेकर सौ तक की लिस्ट बना लें। एक और तरीका यह हो सकता है कि ए टू जेड अल्फाबेट के अनुसार योजनाओं की सूची बना लें। जैसे ए से आयुष्मान भारत, बी से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ऐसा करते हुए योजनाओं को अल्फाबेटिकल चार्ट बना सकते हैं ताकि उन्हें आप आसानी से बता सकें। यही नहीं, योजनाओं के नाम पर गीत या कविता भी आप रचना कर सकते हैं। इसके अलावा किसानों के लिए किए गए काम, दलितों के लिए किए गए काम, आदिवासियों के लिए किए गए काम, बहनों के लिए किए गए काम, यानी समाज के भिन्न भिन्न तबके के लिए, गांव के लिए किया हुआ काम, शहर के लिए किया हुआ काम। मुझे लगता है कि लोगों तक अपनी बात पहुंचाने का ये सबसे बड़ा आसान और सहज तरीका होगा। अगर आपने इन तरीकों को आजमाया तो आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। साथ ही जब आप जनता जनार्दन के बीच पहुंचेंगे तो आप उनके परेशानियों को चुटकी में हल कर पाएंगे। आपने जो काम पिछले दो महीनों में गिनाए, ये भले ही आपको लग रहा है कि ये सब दो महीनों में हुआ है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये सारी चीजों की नींव पिछले पांच सालों में कोई समय ऐसा नहीं है कि उसको हमने आगे न बढ़ाया हो।
पांच वर्षों में हमने जो मेहनत की है उसका तो ये सिर्फ एक ट्रेलर है। ये ट्रेलर दर्शाता है कि हमारी मेहनत सॉलिड थी, हमारा परिश्रम सही दिशा में था और लोक कल्याण के लिए हमारी प्रतिबद्धता सर्वोपरि थी। पांच साल के भीतर जब हम ये सब कर पाए हैं तो आप सोचिए, जब हमें अगली बार सेवा करने का मौका मिलेगा तो हम देशवासियों के लिए और क्या-क्या कर सकते हैं। लेकिन मैं अपनी बात एक कविता की कुछ पंक्तियों से आज पूरी करना चाहता हूं। उस कविता में आज आपको सुनाना चाहता हूं, थोड़ा समय लूंगा लेकिन सुनिए। बरसों से था घना अंधेरा, बरसों से था घना अंधेरा, अब जाके भोर दिखी है। उन्नति की हवा चली है, उम्मीदों की धूप खिली है। देश चल पड़ा है प्रगति पथ पे, देश चल पड़ा है प्रगति पथ पे, बस यूं ही चलते रहना है, बस यूं ही चलते रहना है। बहुत कुछ मजबूत किया है, बहुत कुछ मजबूत किया है, बहुत कुछ मजबूत करना है। बहुत कुछ मजबूत किया है, बहुत कुछ मजबूत करना है। गली गली में पक्की सड़कें, गांव गांव में बिजली है। गली गली में पक्की सड़कें, गांव गांव में बिजली है। घर घर में है गैस का चूल्हा और युवा अपने जोश में है। घर घर में है गैस का चूल्हा और युवा अपने जोश में है। देश ने करवट बदली है, देश ने करवट बदली है, ये तो बस अंगड़ाई है, आगे और चढ़ाई है। प्रगति का दौर है, प्रगति का दौर है, ना रुकना है ना थकना है। अभी हुई है साफ सफाई, अभी हुई है साफ सफाई, अभी तो और गति बढ़ाना है। बहुत कुछ मजबूत किया है, बहुत कुछ मजबूत करना है। तो आओ अब ये ठान लें, ये बात गांठ बांध लें। बड़ी मुश्किल से घूमा है प्रगति का पहिया, बड़ी मुश्किल से घूमा है प्रगति का पहिया, प्रगति से इस पहिए को अब रुकने नहीं देंगे। बहुत कुछ मजबूत किया है, बहुत कुछ मजबूत करना है। चलिए अब हम शिमला चलते हैं ठंडी हवाओं के बीच में। मुझे बताया है कि हमारे जयराम ठाकुर जी भी वहां मौजूद हैं।
हिमाचल वासियों नमस्कार। बताइए हिमाचल कौन कौन बात करेगा?
आदरणीय श्री narendra modi जी, सबसे पहले मेरी और शिमला शहर की पूरी जनता की ओर से आपको कोटि कोटि प्रणाम। सर, मैं परीक्षित शर्मा, भारतीय जनता युवा मोर्चा अध्यक्ष, शिमला शहरी से। सर, मेरा प्रश्न आपसे यह है कि आपको क्या लगता है कि आपकी और आपकी सरकार की क्या लेगेसी होनी चाहिए? धन्यवाद।
देखिए, हिमाचल तो एक प्रकार से मेरा घर बन गया था और हिमाचल वासियों के मिलता हूँ तो सारी पुरानी यादें उमड़ पड़ती हैं। और आपने जो सवाल पूछा वो सवाल भी तो दिल को छूने वाला है। लेकिन आप हिमाचल वासी मुझे भली भांति जानते हैं, मैं आपके बीच में कई वर्षों तक रहा हूँ। आप मुझे भली भांति जानते हैं, मेरे जीवन को जानते हैं। देखिए, मैं कभी नहीं चाहता कि मेरी कोई निजी विरासत या लीगेसी हो। इस देश के गरीब से गरीब व्यक्ति के घर में विकास का जो दीपक जला है वही मेरी लीगेसी है। हमने अन्नदाताओं के कल्याण के लिए बीज से बाजार तक जो सबसे अधिक प्रयास किए हैं, यही मेरी लीगेसी है। हमने पूरी ईमानदारी के साथ सरकार को न केवल चलाया बल्कि तेजी से विकास कार्य किए, यही हमारी लीगेसी है। गांव, गरीब, शोषित, वंचित, आदिवासी के उत्थान को हमने सर्वोपरि रखा, यही हम सबकी लीगेसी है। सत्तर साल बाद अठारह हजार गांव रोशन हुए, इससे बड़ी लीगेसी क्या चाहिए? करोड़ों महिलाओं को धुआं धुएं की भरी जिंदगी से मुक्ति मिल जाए, उस मां के चेहरे पर खुशी नजर आए, इससे बड़ी लीगेसी क्या हो सकती है? आजादी के बाद पहली बार देश पूज्य महात्मा गांधी के स्वच्छता के सपने को साकार कर रहा है। कितनी बड़ी लीगेसी आज हमारे देश की बन रही है। सेना को हमने न केवल सशक्त बनाया बल्कि देश की रक्षा के लिए उन्हें खुली छूट दी। इससे बड़ी लीगेसी क्या होती है? भारत को मजबूत बनाकर विश्व के अग्रणी देशों में शामिल करने का जो पुरुषार्थ किया, यही मेरी लीगेसी है। आज भी नजर दौड़ाएं तो दिखता है कि स्कूल से लेकर स्टेडियम तक, एयरपोर्ट से लेकर अवार्ड तक, सब कुछ एक ही परिवार के नाम पर रखे गए। हम ऐसी लीगेसी की कल्पना नहीं करते।
बल्कि हम चाहते हैं कि ये देश उन संतों, महापुरुषों, वीरों, जवानों, किसानों और श्रमिकों को याद रखे, उनकी लीगेसी को आगे ले जाएं, जिनका त्याग और परिश्रम इस देश की सभ्यता, संस्कृति और परंपरा में रचा बसा है। आइए हम हरियाणा चलते हैं, रेवाड़ी चलते हैं।
मोदी मोदी ना बोलेगा बोलेगा बोलेगा।
नमस्ते हरियाणा, नमस्ते रेवाड़ी। हमारे मुख्यमंत्री जी भी दिखाई दे रहे हैं। कौन पूछेगा? हाँ बताइए।
आदरणीय मोदी जी, मेरे पूरे रेवाड़ी वासियों की तरफ से मैं सादर नमस्कार करती हूँ सर।
नमस्ते।
सर मैं मधु यादव, महिला मोर्चा मंडल अध्यक्ष। सर मेरा आपसे क्वेश्चन है कि मैंने अब तक के जीवन में कई दशक देखे और कई सरकारें भी देखी, लेकिन आज जो पूरे भारत में विश्वास है वो मैंने पहले कभी नहीं देखा सर। सर वो कभी देखने को नहीं मिला। इसमें आपको क्या लगता है सर, ये सब कैसे हो रहा है? धन्यवाद सर।
रेवाड़ी की धरती हो, वीरों की धरती, यहाँ की हर माँ वीर माँ होती है, यहाँ की हर माँ की कोख से वीर पैदा होते हैं। और इसलिए जब रेवाड़ी से, बैठिए मधु जी, बैठिए आप, और रेवाड़ी से जब कॉन्फिडेंस की बात निकलती है तो मुझे लगता है वो रेवाड़ी के स्वभाव का इच्छा है। देखिए, जब मन में इच्छा शक्ति हो, दृढ़ संकल्प हो, कुछ कर गुजरने का जज्बा हो, तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। जब सरकार के लिए जन जन तक का महत्व हो, जन सहभागिता को प्राथमिकता मिलती हो, तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। आपका सवाल बहुत स्वाभाविक है कि पहले भी सरकारें होती थी, कुछ न कुछ योजनाएं होती थी, लेकिन देश में कॉन्फिडेंस क्यों नहीं देखने को मिलता था? तो इस बारे में मैं यही कहना चाहूंगा कि जब सरकार का परिश्रम और सवा सौ करोड़ देशवासियों का पुरुषार्थ मिलता है, तब देश का कॉन्फिडेंस का पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाता है। आप देखिए, लोग वही है, सिस्टम वही है, अफसर वही है, दफ्तर वही है, लेकिन आज देश विकास के पथ पर कई गुना रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। आज भारत की एक सच्ची तस्वीर दुनिया के सामने निकल करके आई है। जब हमें खुद पर कॉन्फिडेंस है तो दुनिया भी भारत को लेकर कॉन्फिडेंट। पहले भारत का चित्रण एक गरीब देश के रूप में किया जाता था, अब भारत को निवेश के लिए सबसे अच्छे डेस्टिनेशन के रूप में जाना जाता है। पहले भारत को सांप सपेरे का देश बताया जाता था, आज भारत साइंस, स्टार्टअप और सैटेलाइट के देश के रूप में जाना जाता है। पहले भारत का चित्रण देश की सड़कों पर फैले कचरे को दिखाने के लिए किया जाता था, आज भारत का चित्रण देश में स्वच्छता पर हो रही तरक्की को दिखाने के लिए किया जाता है। पहले भारत को अंधेरे के लिए जाना जाता था, अब भारत एलईडी रिवॉल्यूशन के लिए जाना जाता है। पहले फिल्में बनती थी कि भारत में कैसे अटैक्स हुए, अब फिल्में दिखाती हैं कि भारत ने कैसे उन अटैक्स का मुंहतोड़ जवाब दिया। पहले दुनिया भर में सिर्फ बैटमैन जैसे हीरो हुआ करते थे, अब दुनिया भर के लिए बाहुबली भी एक हीरो है। योग हो, चाहे मेक इन india हो, चाहे इंटरनेशनल सोलर अलायंस हो, भारत ने हर क्षेत्र में दुनिया को दिखाया है कि हम किसी से कम नहीं हैं। दोस्तों, आप सबसे मिलकर, आप सबसे बहुत अच्छा लगा। आप सबका उत्साह, आपकी ऊर्जा मुझे और मेहनत करने की प्रेरणा देता है। आप सबको देखकर मुझे भी वो समय याद आता है जब भी आप जैसा ही एक सामान्य कार्यकर्ता हुआ करता था। आप आज सब जो मेरे साथ जुड़े हैं, चाहे वो हजारों स्थानों से हो या फिर अपने घर अपने मोबाइल से जुड़े हो, आपके लिए नमो ऐप पर एक खास व्यवस्था है। आप नमो ऐप पर जाइए और आपकी सेल्फी मेरे साथ अपलोड करिए और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करिए। इस तरह से इस महासंवाद को और यादगार बनाते हैं। मैं फिर एक बार हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित भाई शाह का, उनकी पूरी टीम का, प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्षों का, प्रदेश की सभी टीमों का और बूथ लेवल तक के कार्यकर्ताओं का आज हृदय से बहुत बहुत आभारी हूं कि मुझे करोड़ों की तादाद में हजारों स्थान पर एक साथ आप सबके साथ संवाद करने का अवसर मिला। और पहले भी मैंने कहा था कि देश विकास की यात्रा में रुकेगा नहीं, पहले से गति बढ़ाएगा। हमारा मकसद यही है कि समृद्धि की ओर देश को ले जाना है, उन्नति की ओर देश को ले जाना है। ये सारे प्रयास देश के लिए है, देश के उज्जवल भविष्य के लिए है। और मेहनत करने में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, दौड़ेंगे, बहुत दौड़ेंगे, रुकना नहीं है। आइए फिर एक बार मेरा बूथ सबसे मजबूत, इसी संकल्प को लेकर के चले। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत बहुत धन्यवाद।